भारत पर हूणों के द्वारा जब आक्रमण किया गया तो उसके सेकंड नंबर का जो नेता था जिसने भारत पर दूसरी बार आक्रमण किया, वो था तोरमाण। मध्य भारत में एरण नामक स्थान से एक वराह की प्रतिमा पर खुदा हुआ ये लेख मिलता है, जिससे पता चला कि धन्य विष्णु उसके शासनकाल के पहले वर्ष में इस तोरमाण का सामंत था और मिहिरकुल हूण शासक तोरमाण का पुत्र था और उसका उत्तराधिकारी था। मिहिरकुल बहुत ही ज़्यादा क्रूर और अत्याचारी शासक था। चीनी यात्री ह्वेनसांग और मंदसौर अभिलेख के साक्ष्यों से हमको ये पता चलता है कि सबसे पहले गुप्त नरेश बालादित्य और उनके बाद मालव नरेश यशोवर्धन के द्वारा मिहिरकुल को बुरी तरीके से पराजित किया गया था। तो ह्वेनसांग भी इनके शासनकाल में आए हुए थे। तो उन्होंने भी अपने अभिलेखों जो उन्होंने अपने ग्रंथ लिखे हैं, उसमें इनका वर्णन किया है। नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है कि गुप्त काल में बंगाल में ताम्रलिप्ति नाम का एक बंदरगाह था। तो काफ़ी बार ये क्वेश्चन आया हुआ है कि ताम्रलिप्ति है क्या? तो कहीं आपको ऑप्शन में ये भी दे दिया जाएगा कि तांबे के ऊपर लिखे हुए, तांबे के पत्र पर लिखी हुई लिपि वो है। तो वास्तव में ये एक बंदरगाह है जो कि गुप्त काल में बंगाल में इसकी लोकेशन थी, जहाँ से उत्तर भारतीय व्यापार और साथ ही दक्षिण पूर्व एशिया, चीन, लंका, जावा, सुमात्रा इत्यादि देशों के साथ व्यापार किया जाता था। पश्चिमी भारत का प्रमुख बंदरगाह था भड़ौच, जिसको भृगुकच्छ के नाम से भी जाना जाता था, जहाँ से पश्चिमी देशों के साथ समुद्री व्यापार होता था। ताम्रलिप्ति आधुनिक पश्चिमी बंगाल के मिदनापुर ज़िले के तमलुक नामक स्थान को कहते हैं, जो कि कलकत्ता से लगभग 33 मील दक्षिण पश्चिम में नारायण नदी के पश्चिमी तट पर स्थित है। इसके बाद प्राचीन भारत की अर्थव्यवस्था में श्रेणियों का बहुत ही ज़्यादा महत्व था। ये श्रेणियाँ क्या थी? एक तरीके से कई प्रकार व्यापारियों का एक संगठन के रूप में था। तो ये संगठन व्यापारियों के द्वारा उनके व्यापार के समुचित संचालन के लिए स्थापित किए गए थे। श्रेणियों को अपने सदस्यों पर न्यायिक अधिकार भी होता था और श्रेणियों के द्वारा ही सदस्यों के वेतन, काम करने के नियम, मानक और कीमतों का निर्धारण किया जाता था। और प्रत्येक श्रेणी का अपना एक प्रमुख होता था। राजा का श्रेणियों के संचालन में कोई भी हस्तक्षेप नहीं होता था। ये श्रेणियाँ अपने नियम स्वयं बनाती थी। राजा का इससे कोई लेना देना नहीं था। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में आपको बताया गया है कि गुप्त काल में गुजरात, बंगाल, दक्कन, तमिलनाडु ये वस्त्र उत्पादन के लिए काफ़ी फ़ेमस जगह थी। वस्त्र उद्योग गुप्त काल का प्रमुख उद्योग था। गुप्त काल में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के प्रमुख केंद्र थे। उनके नाम थे ताम्रलिपि, भृगुकच्छ, अरिकामेडु, कावेरी पत्तनम, मुजरिस, प्रतिष्ठान, सोपार, बारबेरिकम। तो ये कुछ इंटरनेशनल ट्रेड सेंटर्स थे गुप्त काल के, जो कि भारत में स्थित थे। इसके बाद आयुर्वेद और चिकित्सा के क्षेत्र में प्राचीन भारत की चरम परिणति चरक और सुश्रुत में मिलती है।
गुप्तकालीन सुश्रुत संहिता में चिकित्सक के ज्ञान और कार्यकुशलता को समान रूप से दिखाया गया है, उसके महत्व को दर्शाया गया है। धन्वंतरी चंद्रगुप्त द्वितीय, जिन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि ली थी, साथ ही इन्होंने शकारी की उपाधि भी ली थी, ये उनके नवरत्नों में से एक थे धन्वंतरी। धन्वंतरी आयुर्वेद शास्त्र के प्रकांड पंडित थे। चरक और सुश्रुत भी आयुर्वेद के विख्यात विद्वान थे। चरक कनिष्क के राजवैद्य थे, उन्होंने चरक संहिता की रचना की थी। और जो भास्कराचार्य थे वो प्रख्यात खगोलज्ञ थे, गणितज्ञ थे। उन्होंने सिद्धांत शिरोमणि, लीलावती नाम से ग्रंथों की रचना की और इन ग्रंथों में गणित, खगोल विज्ञान संबंधी कई विषयों पर प्रकाश डाला, उनके बारे में वर्णन किया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में आपको बताया गया है कि पांचवी सदी ईस्वी तक भारत में त्रिकोणमिति, जो ट्रिग्नोमेट्री है, उसमें साइन, कोसाइन, इनवर्स साइन, इसके सिद्धांतों को प्रतिपादित कर दिया गया था। सूर्य सिद्धांत और आर्यभट्ट में, आर्यभट्टीय रचनाओं में इसका उल्लेख है। सातवीं सदी ईस्वी में ब्रह्मदत्त, ब्रह्मगुप्त के द्वारा चक्रीय चतुर्भुज के सिद्धांत का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया कि समुद्रगुप्त की कुल छह प्रकार की स्वर्ण मुद्राएँ हमको प्राप्त हुई हैं एक्सकेवेशन में, और कितने कौन कौन से प्रकार की हैं। किसी में गरुड़ बना है, किसी में धनुर्धारी व्यक्ति बना हुआ है, किसी में परशु बना है, किसी में अश्वमेघ का साइन बना हुआ है, कहीं व्याघ्र हनन, वीणा वादन। तो इस प्रकार से छह प्रिंट वाले स्वर्ण मुद्राएँ समुद्रगुप्त के काल की हमको मिली हैं। गुप्त काल में स्वर्ण मुद्रा को दीनार कहा जाता था। चीनी यात्री फाहियान के अनुसार लोग दैनिक क्रय विक्रय में कौड़ियों का प्रयोग किया करते थे। गुप्त शासकों के सिक्के यूपी, बिहार, बंगाल, एमपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उड़ीसा में पाए गए हैं। सिक्कों का सबसे प्रसिद्ध प्राप्ति स्थल है राजस्थान का भरतपुर। और भरतपुर में भी एक जगह है जिसका नाम है बयाना। यहाँ से समुद्रगुप्त के काल के सिक्कों को सबसे ज्यादा प्राप्ति हुई है। इनके द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के रूपक कहलाते थे और स्वर्ण मुद्राओं को दीनार कहा जाता था। गुप्त शासकों में चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा सबसे पहले सिक्के जारी किए गए थे। इसके बाद सती प्रथा का प्रथम अभिलेख साक्ष्य मिलता है एरण से। यह अभिलेख 510 ईस्वी का है, जिसमें गोपराज नामक सेनापति की स्त्री उसके साथ सती हो गई थी, इसका उल्लेख उसमें है। गुप्त साम्राज्य के पतन के कारण क्या-क्या थे? हूणों का आक्रमण, प्रशासन का सामंतीय ढांचा, उत्तरवर्ती गुप्तों का बौद्ध धर्म स्वीकार कर लेना।
गुप्त काल में नगर क्रमिक पतन की ओर अग्रसर हुए धीरे धीरे और संपूर्ण गंगा घाटी में जो शहर पहले अत्यंत समृद्ध अवस्था में थे, उनमें से अधिकांश को गुप्त काल में या तो त्याग दिया गया या वहाँ के जो लोग, जो हैबिटेट बना हुआ था, जो आवासन था, उसमें पर्याप्त विघटन हुआ। लोग माइग्रेट कर गए यहाँ से। पाटलिपुत्र जैसा प्रमुख नगर ह्वेनसांग के आगमन तक गाँव बन चुका था। मथुरा जैसे प्रमुख नगर कुम्रहार, सोनपुर, सोहगौरा, उत्तर प्रदेश में गंगा घाटी के अनेक महत्वपूर्ण केंद्र इस काल में ह्रास की स्थिति में पहुँच चुके थे। गुप्त काल में कला और साहित्य में भी काफ़ी प्रगति हुई थी। इस काल को प्राचीन भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। अजंता की तीन गुफाएँ हैं। सोलहवीं, सत्रहवीं और उन्नीसवीं ये गुप्तकालीन गुफाएँ मानी जाती हैं। इसमें सोलहवीं और सत्रहवीं गुफा विहार थी और जो उन्नीसवीं गुफा थी वो चैत्य थी। तो चैत्य और विहार में क्या डिफरेंस है, इसको मैंने बौद्ध धर्म के बारे में पढ़ाते वक्त आपको डिस्क्राइब किया है। इसके बाद गुप्त वंश के शासकों ने मंदिरों और ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान दिए थे। गुप्त काल में जो लोग राजकीय भूमि पर कृषि करते थे, उनको अपनी उपज का एक भाग राजा को टैक्स के रूप में देना पड़ता था, जो सामान्यतः एक बटे छह होता था। गुप्त अभिलेखों में भूमि कर को उद्रंग या भाग कर कहा गया है। प्रायः सभी धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर एक बटे छह ही मिलती है। प्राचीन भारत में सिंचाई कर को विदक भागम या उदक भाग कहा गया है। हिरण्य मौर्य काल में लिया गया, लिया जाने वाला एक नगद कर था और गुप्त और गुप्तोत्तर काल में रेशम के लिए कौशेय शब्द का प्रयोग किया गया था। तीसरी शताब्दी में वारंगल लौह यंत्रों, उपकरणों के लिए काफ़ी फ़ेमस था। वारंगल में अगरिया लोग बड़ी संख्या में रहते थे और ये अगरिया लोग क्या करते थे? प्राचीन काल से ही लोहे के सामान बनाना, उपकरण बनाना, उनका यही एक परंपरागत व्यवसाय बनकर रहा था। तो बेसिकली इस पॉइंट में जो आपको ये बताया गया है कि उद्रंग क्या है या भागकर क्या है, विदक भागम, उदक भाग क्या है तो काफ़ी बार क्वेश्चन यही आ जाता है कि पर्टिकुलर ये टर्म किस चीज़ के लिए है तो कौशेय शब्द क्या है या किस चीज़ को प्रदर्शित करता है, प्राचीन काल में वारंगल किस के लिए फ़ेमस था और लौह उपकरण कौन सी जाति के लोग करते थे तो ये अगरिया समुदाय है जो लोग लौह से संबंधित कार्य करते थे। इस चीज़ को आप याद रखिए। नेक्स्ट है डॉक्टर के पी जायसवाल ने विशाख दत्त को चंद्रगुप्त मौर्य का समकालीन बताया है और इनके नाटक मुद्रा राक्षस से चंद्रगुप्त मौर्य के कृत्यों पर प्रकाश पड़ता है। मुद्रा राक्षस से ये पता चलता है कि किस प्रकार से चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने शासन व्यवस्था को संभाला। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य के समय में राज दरबार की जो भी दुरभिसंधियाँ थीं, उनके बारे में उसने वर्णन किया है। गुप्त काल में लिखित संस्कृत नाटकों में स्त्री, और शूद्र प्राकृत भाषा का प्रयोग करते थे। ये लोग प्राकृत भाषा में अपने बोलचाल का काम करते थे, जबकि जो उच्च वर्ण के लोग थे वो संस्कृत भाषा का प्रयोग करते थे। जैसा कि आज के टाइम में आप ले सकते हैं कि जो सामान्य लोग हैं वो हिंदी बोल लेते हैं, जो हाई क्लास है वो अपने आप को तभी हाई स्टेटस समझते हैं जब वो इंग्लिश बोलते हैं। तो एक तरीके का ऐसा ही डिफरेंस तब भी रहा होगा प्राकृत भाषा और संस्कृत भाषा में। नेक्स्ट है शूद्रक के द्वारा लिखी हुई थी एक रचना जिसका नाम है मृच्छकटिकम। इससे गुप्तकालीन शासन व्यवस्था नगर जीवन के विषय में काफ़ी रोचक सामग्री मिलती है, ज्ञान प्राप्त होता है हमें उस काल का। इस ग्रंथ में चारुदत्त नामक ब्राह्मण सार्थवा और एक गणिका की पुत्री वसंत सेना की प्रेम गाथा को दर्शाया गया है। गुप्त साम्राज्य की शासन व्यवस्था राजतंत्रात्मक थी। मौर्य शासकों के विपरीत गुप्तवंशी शासक अपनी दैवीय उत्पत्ति में विश्वास रखते थे। गुप्त शासकों ने भूमिदान की परंपरा को फैलाया, विस्तारित किया। गुप्त प्रशासन का स्वरूप केंद्रीकृत न होकर संघात्मक था। गुप्त राजा अनेक छोटे राजाओं का राजा होता था। सामंत और प्रांतीय शासक अपने अपने क्षेत्रों में नितांत स्वतंत्रता का अनुभव करते थे। और इसी गुप्त काल के दौरान ही भारत में शतरंज का खेल का उद्भव होता है, जो कि शतरंज का खेल आज तक चल रहा है। तब इसे चतुरंग के नाम से जाना जाता था। भारत से यह ईरान और उसके बाद वहाँ से यूरोप पहुँचा। इसके बाद प्रवरसेन प्रथम, जो कि वाकाटक वंश का एकमात्र शासक था, जिसने सम्राट की उपाधि धारण की थी। तो इस वाकाटक शासक प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्वमेघ यज्ञ संपादित किए थे। इसके साथ ही इसने अनेक वैदिक यज्ञ भी किए। इसी वंश के शासक प्रवरसेन द्वितीय की रुचि साहित्य में थी। उसने सेतुबंध नाम का एक ग्रंथ लिखा था। इसके बाद महर्षि कपिल के बारे में बताया गया है। उन्होंने सांख्य दर्शन का, की रचना की थी, उसका प्रतिपादन किया था। सांख्य पुनर्जन्म अथवा आत्मा के आवागमन के सिद्धांत को स्वीकार करता है। सांख्य दर्शन में अज्ञानता को ही दुखों का कारण बताया गया है। विवेक ज्ञान को उससे मुक्ति प्राप्त करने का एकमात्र उपाय बताया गया है। अगर आप विवेक का प्रयोग करते हैं तो आप अपने दुखों को समाप्त कर सकते हैं, क्योंकि विवेक से ही ज्ञान प्राप्त होता है। महर्षि पतंजलि को योग दर्शन का प्रतिस्थापक आचार्य माना जाता है। सबसे पहले महर्षि पतंजलि ने ही सुसंबंध दार्शनिक सिद्धांत के रूप में योग का विवेचन किया था, इसलिए इसे पतंजलि दर्शन भी कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है कि नव्य न्याय संप्रदाय का प्रवर्तन मिथिला के आचार्य गंगेश उपाध्याय की युग प्रवर्तक कृति तत्व चिंतामणि से मिलता है।
और इसके संवर्धन के लिए बंगाल के नवदीप के न्यायिक वासुदेव सार्वभौम और दीधिकार रघुनाथ शिरोमणि, मथुरानाथ, जगदीश, गदाधर भट्टाचार्य, ये कुछ ऐसे लोग हैं जो कि इससे, इस न्याय संप्रदाय, नव्य न्याय संप्रदाय से जुड़े हुए हैं। भारतीय दर्शन में चार्वाक दर्शन एक भौतिकवादी या जड़वादी विचारधारा का पोषक है। इस दर्शन का आदर्श है, जब तक जीवित रहो, सुख से जीवित रहो। उधार लेकर घी पियो, भले क्योंकि देह तो भस्म हो जानी है और उसके बाद पुनर्जन्म आपका होना नहीं है तो ये पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते हैं। जिसको संस्कृत में भी कोट किया गया है, याव जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत भस्मीभूतस्य देहस्य पुनरागमनम कुतः। अर्थात जब तक जीवित रहो, सुख से जीवित रहो, भले ही उधार लेकर घी पीना पड़े, आप घी पियो, क्योंकि देह आपकी अल्टीमेटली भस्म हो जाएगी और पुनर्जन्म आपका होगा नहीं तो आप किसको चुकाओ? तो जो न्याय दर्शन है, उसका प्रवर्तन किया गौतम ने, गौतम ऋषि, जिन्हें अक्षपाद भी कहा जाता है। न्याय का शाब्दिक अर्थ है तर्क या निर्णय। न्याय दर्शन में सोलह पदार्थों या तत्वों को, तत्वों का अस्तित्व स्वीकारा गया है। न्याय दर्शन का मूल ग्रंथ गौतम कृत न्याय सूत्र है। इसके बाद कर्म का सिद्धांत भी मीमांसा दर्शन से जुड़ा हुआ है, उसी से रिलेटेड है। इसे पूर्व मीमांसा, कर्म मीमांसा और धर्म मीमांसा भी कहते हैं। जैमिनी ने पूर्व मीमांसा का प्रतिपादन किया था। मीमांसा के प्रखर और उद्भव आचार्य कुमारिल भट्ट को, जिनकी गणना भारतीय दर्शन के मूर्धन्य आचार्यों में की जाती है, और जिन्होंने अपने प्रमुख तर्कों से बहुत धर्म और दर्शन का खंडन करके वैदिक धर्म और दर्शन की पुनः प्रतिष्ठा की थी। तो ये भी कर्म के सिद्धांत को प्रतिपादित करते हैं, मीमांसा दर्शन को प्रतिपादित करते हैं। पूर्व मीमांसा और वेदांत के बीच की श्रृंखला है ये कर्म मीमांसा। मीमांसा दर्शन वेद को शाश्वत सत्य मानता है। पूर्व मीमांसा दर्शन में वेद के कर्मकांड भाग पर विचार किया गया है और जो उत्तर मीमांसा वाला भाग है उसमें वेद के ज्ञान कांड भाग पर बल दिया गया है। मीमांसा और वेदांत, न्याय और वैशेषिक, सांख्य और योग, ये भारतीय षड दर्शन के भाग हैं। वेदों को मान्यता देने के कारण ही सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत षड दर्शन, ये टोटल आपके छह हो गए। ये षड दर्शन आस्तिक दर्शन कहे जाते हैं। कई बार ये क्वेश्चन आ जाता है, बताइए षड दर्शन में कौन क्या है? षड दर्शन सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत है। अगर आपसे पूछा जाए कि इनके प्रणेता कौन है, तो सांख्य के हैं कपिल, योग के हैं पतंजलि, न्याय के हैं गौतम, वैशेषिक के हैं कणाद, मीमांसा के हैं जैमिनी और वेदांत है बादरायण का।
इसी के साथ जब ये कभी क्वेश्चन पूछा गया था तो उसमें लोकायत और कापालिक भी इंक्लूड किया गया था ऑप्शन में। तो ये भारतीय षड दर्शन के भाग नहीं है, लोकायत और कापालिक, ये अलग सेक्ट है। वेदांत दर्शन को भारतीय विचारधारा की पराकाष्ठा माना जाता है। वेदांत का शाब्दिक अर्थ क्या है? वेद का अंत या वैदिक विचारधारा की पराकाष्ठा। वेदांत दर्शन के तीन आधार हैं, उपनिषद, ब्रह्मसूत्र और भगवत गीता। इन्हें वेदांत दर्शन की प्रस्थानत्रयी कहा जाता है। कई सूक्ष्म भेदों के आधार पर उसकी कई उपसंप्रदाय और उसके प्रवर्तक हैं, जैसे शंकराचार्य का अद्वैतवाद, रामानुज का विशिष्टाद्वैत, माधवाचार्य का द्वैतवाद। तो ये कई आपके उप संप्रदाय हैं। नेक्स्ट है पुराणों के अनुसार चंद्रवंश या सोमवंशी क्षत्रिय वर्ण के तीन मूल वंश हैं। तो उसमें कौन कौन से तीन मूल वंश हैं? एक दो सूर्यवंश है और एक अग्निवंश। उनमें से एक था आपका चंद्रवंश या सोमवंशी क्षत्रिय लोग। चंद्रवंशी शासकों का जो मूल स्थान बताया जाता है वो है त्रेता युग में प्रयाग। प्रयागराज में ही चंद्रवंशी शासकों का उद्भव हुआ, वहीं से उनका विस्तार हुआ। परंतु प्रलय के पश्चात द्वापर युग में चंद्रवंशी संवारन ने प्रतिष्ठानपुर अर्थात जो इलाहाबाद में झूसी एक स्थान है, वहाँ पर उसमें अपनी राजधानी की स्थापना की थी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है कि अग्निकुल के राजपूतों का सर्वाधिक प्रसिद्ध प्रतिहार वंश था। जितने भी अग्निकुल के राजपूत हैं, उनमें से सबसे ज़्यादा फ़ेमस, सबसे ज़्यादा शक्तिशाली वो थे प्रतिहार वंशीय राजपूत। गुर्जरों की शाखा से संबंधित होने के कारण इतिहास में इसे गुर्जर प्रतिहार वंश का नाम दिया गया। गुर्जर जाति का पहला उल्लेख पुलकेशन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में मिलता है। बाणभट्ट के हर्ष चरित्र में भी गुर्जरा का उल्लेख मिलता है, गुर्जरों का उल्लेख मिलता है। गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक थे नागभट्ट प्रथम, जो कि 730 से 756 ईस्वी का जिनका समय है। ग्वालियर अभिलेख से हमको ये पता चलता है कि इस नागभट्ट प्रथम ने मलेच्छ शासक की विशाल सेना को नष्ट कर दिया, जो संभवतः सिंध का अरब शासक था, और इस प्रकार से नागभट्ट ने अरबों के आक्रमण से पश्चिम भारत की रक्षा की थी। नेक्स्ट पॉइंट में राष्ट्रकूट वंश के बारे में बताया गया है। राष्ट्रकूट वंश की स्थापना 736 ईसा पूर्व में दंती दुर्ग ने की थी। उसने मान्य खेत को अपनी राजधानी बनाया था। दंती दुर्ग के संबंध में यह कहा जाता है कि उज्जैनी में उसने हिरण्यगर्भ यज्ञ अर्थात महादान यज्ञ करवाया था। राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष का जन्म 800 ईसा पूर्व में नर्मदा नदी के किनारे श्री भावन नामक स्थान पर हुआ था। या और वो भी एक सैन्य छावनी में उसका जन्म हुआ था। इस समय इसके पिता राष्ट्रकूट राजा गोविंद तृतीय उत्तर भारत के सफल अभियानों के बाद वापस लौट रहे थे।
नेक्स्ट है मौखरी लोग गुप्तों के सामंत थे, जो मूलतः गया के निवासी थे। मौखरी वंश के शासकों ने अपनी राजधानी कन्नौज को बनाया। इस वंश के प्रमुख शासक थे हरिवर्मा आदित्य वर्मा ईशान वर्मा सर्ववर्मा और गृह वर्मा नेक्स्ट पॉइंट में बताया गया है कि हर्ष के समय की विस्तृत सूचना इसके दरबारी कवि बाणभट्ट की कृति हर्ष रचित से प्राप्त होती है। इससे जुड़ी हुई कुछ सूचनाएँ कल्हड़ कृति राजतरंगणी में भी मिलती है। इसके साथ ही जो चीन के कुछ स्रोत हैं तो उनसे ये पता चलता है कि हर्ष और राज्यश्री दोनों साथ कन्नौज के राज सिंहासन पर बैठे थे। हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज स्थानांतरित की ताकि वह राज्यश्री को प्रशासनिक कार्य में पूरी तरीके से सहायता दे सके। अन्य धर्मों में, अन्य धर्मों से महायान की उत्कृष्टता सिद्ध करने के लिए हर्ष ने कन्नौज में विभिन्न धर्मों, संप्रदायों के आचार्यों की एक विशाल सभा बुलवाई थी। चीनी साक्ष्यों के अनुसार इस सभा में 20 देशों के राजा, अपने देशों के प्रसिद्ध ब्राह्मण, श्रमण, सैनिक, राजपुरुष के साथ उपस्थित हुए थे और इस सभा की अध्यक्षता की थी हुएन सांग ने। इसके साथ ही हर्ष के समय प्रति पांचवीं वर्ष प्रयाग संगम क्षेत्र में एक समारोह का आयोजन किया जाता था, जिसे महामोक्ष परिषद कहा जाता है। कहा जाता है नहीं, कहा जाता था। हुएन सांग स्वयं इस समारोह में उपस्थित होता था। इसमें 18 देशों के राजा इसमें शामिल होते थे। हर्ष की विधियों के फलस्वरूप उसके राज्य की पश्चिमी सीमा नर्मदा नदी तक पहुँच चुकी थी और इधर आपका पुलकेशन द्वितीय का राज्य था। तो पुलकेशन द्वितीय भी उत्तर की ओर राज्य का विस्तार करना चाहता था। अल्टीमेटली हर्ष <clears throat> और पुलकेशन द्वितीय दोनों के बीच में युद्ध हुआ। तो दोनों का ही युद्ध उनके बॉर्डर एरिया पे होगा। तो कहाँ पे था? नर्मदा के तट पर दोनों के बीच में युद्ध हुआ और इसमें पुलकेशन द्वितीय ने हर्ष को पराजित किया। पुलकेशन द्वितीय की ऐहोल प्रशस्ति और हुएनसांग के विवरण में इस युद्ध के साक्ष्य मिलते हैं। इसके बाद औरंगाबाद बिहार के आधिकारिक वेबसाइट पर बाणभट्ट का जन्म, जो बिहार का औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर हुआ था। यहाँ पर एक नदी है, हिरण्यवाहु नदी, उसके किनारे पर अवस्थित है प्रीतिकूट पर्वत। उसी के पास में एक गाँव है, जिसका नाम है पीरू गाँव। वहाँ बाणभट्ट का जन्म हुआ था। तो औरंगाबाद नाम से भारत में कई ज़िले हैं। एक महाराष्ट्र में है, जहाँ पर आपकी अजंता एलोरा की गुफाएँ हैं। दूसरा आपका बिहार में भी है। एक जगह है आपका हरियाणा में भी शायद औरंगाबाद है और एक आपका एमपी में भी मिलता है। तो इस पॉइंट में बात चल रही थी बाणभट्ट के बारे में। तो बाणभट्ट के पिता का नाम था चित्रभानु और माता का नाम था राजदेवी। हर्षवर्धन के समय की सबसे पहली घटना, सबसे प्रमुख घटना थी चीनी यात्री हुएनसांग का भारत आगमन।
उसमें ह्वेनसांग ने तांग शासकों की राजधानी चंगन से भारतवर्ष के लिए छह ईस्वी में प्रस्थान किया था। अपनी भारत यात्रा के ऊपर उसने एक ग्रंथ में लिखा था, जिसे सी यू की के नाम से जाना जाता है। और इस ग्रंथ में उसने अपने भारत यात्रा का विवरण दिया है, जो भी उसने देखा, पाया, उसको अपने शब्दों में उसने लिखा है। इसमें भीनमाल की यात्रा भी उसने की थी। इसे यात्रियों का राजकुमार कहा जाता है। ह्वेनसांग के अनुसार सड़कों पर आवागमन पूर्णतः सुरक्षित नहीं था। अपराध अथवा निर्दोष सिद्ध करने के लिए अग्नि, जल, वर्षा द्वारा दिव्य परीक्षाएँ ली जाती थी और इसके अनुसार व्यापारिक मार्ग, घाटों जो कोष्ठ थे, तट थे, वहाँ पर बिक्री की वस्तु आदि पर भी टैक्स लगता था, जिससे राज्य को पर्याप्त धन प्राप्त होता था। ह्वेनसांग चीन के तांग वंशी शासक ताई शुंग का समकालीन था और इसी के राज्य का नागरिक था। ह्वेनसांग ने अपनी यात्रा अनुभवों को एक पुस्तक लिखी, जिसमें संकलित किया है, जिसका नाम है a record of the western regions. छह ईस्वी में ह्वेनसांग नालंदा विश्वविद्यालय गया और इस समय यहाँ के कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। ह्वेनसांग के अनुसार मथुरा उस समय सूती वस्त्रों के लिए काफ़ी फ़ेमस था, जबकि वाराणसी रेशमी वस्त्रों के लिए फ़ेमस थी। ह्वेनसांग बताता है कि थानेश्वर की समृद्धि का प्रधान कारण क्या था कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में व्यापार होता था और बाणभट्ट ने थानेश्वर नगरी को अतिथियों के लिए चिंतामणि भूमि तथा व्यापारियों के लिए लाल भूमि बताया है। तो जितनी भी यहाँ पे बखूबी बताई जा रही है, ये है थानेश्वर के बारे में। उसके बाद जब हर्ष की मृत्यु हो गई, उसके बाद कन्नौज विभिन्न शक्तियों के आकर्षण का केंद्र बन गया। इस कन्नौज को महोदय, महोदया श्री इत्यादि नामों से भी अभिव्यक्त किया गया है। इसलिए इस पर अधिकार प्राप्त करने के लिए आठवीं सदी की तीन बड़ी शक्तियाँ, पाल, गुर्जर, प्रतिहार और राष्ट्रकूट, इन तीनों के बीच में एक त्रिकोणीय संघर्ष हुआ, जो आठवीं नवीं शताब्दी के उत्तर भारत के इतिहास का सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण घटनाक्रम है। इस संघर्ष में जो सफलता मिली वो थे गुर्जर प्रतिहार। चीनी यात्री इत्सिंग ने 671 से 672 ईस्वी में जब वो युवक था, तब वो यहाँ पर आया और अपने सैंतीस बौद्ध सहयोगियों के साथ बौद्ध धर्म के अवशेषों को देखने की इच्छा से पाश्चात्य विश्व का भ्रमण करने का उसने निश्चय किया था। वो दक्षिण के समुद्री मार्ग से होकर भारत आया था। छह सौ तिरानवे से चौरानवे ईस्वी के लगभग सुमात्रा होते हुए वो वापस चीन लौट गया था। प्राचीन कालीन चीनी लेखकों ने भारत का उल्लेख यिन तू या थियान तू के नाम से भी किया है। नालंदा विश्वविद्यालय बख्तियार खिलजी के अधीन तुर्क मुस्लिम आक्रमणकारियों द्वारा ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में नष्ट कर दिया गया था।
ये भारत में बौद्ध मत के पतन के लिए अंतिम प्रहार के रूप में देखा जाता है, माना जाता है। विक्रमशिला के प्राचीन बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना बंगाल के पाल वंशीय शासक धर्मपाल के द्वारा की गई थी। तो धर्मपाल ने अपने शासनकाल अर्थात सात सौ तिरासी ईस्वी से 820 ईस्वी में इसका निर्माण करवाया था और ग्यारह सौ तिरानवे में बख्तियार खिलजी ने इसको नष्ट कर दिया था। शंकराचार्य को शंकर, श्री शंकराचार्य आदि नाम से भी जाना जाता है। आठवीं शताब्दी में इनका जन्म केरल के एक छोटे से गाँव कलाड़ी में हुआ था और इन्होंने एक दर्शन दिया जिसको अद्वैतवाद कहते हैं। तो अद्वैत वेदांत के नाम से जाना जाता है इनके दर्शन को। शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ वर्तमान में भी हिंदू धर्म के पथ प्रदर्शक माने जाते हैं, जिसका विवरण मिलता है। इस प्रकार से आपको ये चार जो मठ हैं उसके बारे में बताया है। कर्नाटक में श्रृंगेरी, गुजरात में द्वारका, उड़ीसा में पुरी और उत्तराखंड में जोशी मठ, ये चार आपके मठ हैं जो कि शंकराचार्य के द्वारा स्थापित किए गए। चार धाम अगर आपसे पूछे जाते हैं तो चार धाम और चार मठ दोनों ही अलग अलग हैं। चार धाम कौन से हैं? बद्रीनाथ, द्वारका, पुरी और रामेश्वरम। तो ये चार धाम हैं। अगर आपसे पूछे जाए छोटे चार धाम कौन से हैं तो उत्तराखंड में स्थित गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ, इनको छोटा चार धाम करके इन चारों को एक साथ जाना जाता है। इसके बाद गुप्त वंश ने 275 से 550 ईस्वी तक शासन किया था। इस वंश की स्थापना 275 ईस्वी में महाराज श्रीगुप्त के द्वारा की गई थी। लेकिन गुप्त वंश का सबसे पहला प्रथम शक्तिशाली शासक था चंद्रगुप्त प्रथम। 319 से 335 तक इसने शासन किया और अपनी महत्ता सूचित करने के लिए अपने पूर्वजों के विपरीत इसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। इसको हम पहले ही बता चुके हैं, फिर इसे यहाँ पर रिपीट किया जा रहा है। इस पीडीएफ में काफी ज्यादा जानकारियों को रिपीट बार बार लिखा गया है, तो ये एक सीक्वेंस में नहीं है, इसलिए मुझे काफी चीजों को स्किप करना पड़ रहा है, जिसको कहीं ना कहीं मैंने डिस्कस किया है। ऐसी एक भी जानकारी नहीं है जिसको मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। नेक्स्ट पॉइंट है उत्तर प्रदेश के गाजीपुर जिले में सैदनपुर तहसील है, वहाँ पर एक स्थान है जिसका नाम है भीतरी। तो यहाँ से भीतरी स्तंभ लेख मिलता है। इसमें पुष्यमित्र और हूणों के साथ स्कंदगुप्त के युद्ध का भी वर्णन मिलता है। उल्लेख इसमें जो उल्लेख किया गया है वो ये है कि हूणों का सबसे पहला भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंदगुप्त के शासनकाल में 455 ईस्वी में किया गया था, जिसमें वो स्कंदगुप्त से बुरी तरीके से पराजित हुए थे। ईसा की तीसरी सदी में से जब हूण आक्रमण से रोमन साम्राज्य का पतन हो गया तो भारतीय दक्षिण पूर्व एशियाई व्यापार पर अधिक निर्भर हो चुके थे। अब हम बात करते हैं प्राचीन भारत में स्थापत्य कला के बारे में। तो मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में स्थित खजुराहो में चंदेल राजाओं के द्वारा निर्मित मंदिर आज भी चंदेल स्थापत्य की उत्कृष्टता को बखान करते हैं, उसके बारे में बताते हैं।
जो खजुराहो मंदिर है, इन मंदिरों का निर्माण 950 से 1050 ईस्वी के बीच में करवाया गया था। यहाँ के मंदिरों में कंदरिया महादेव मंदिर सर्वोत्तम है, सर्वोत्कृष्ट है। खजुराहो में पिचासी मंदिर के निर्माण का उल्लेख मिलता है। वर्तमान में इनमें से सिर्फ़ तीस मंदिर के ही अवशेष मिलते हैं। ये मंदिर वैष्णव, शैव, शाक्त और जैन धर्म इन चारों धर्मों से संबंधित है। यहाँ का मातंगेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। ये मंदिर संभवतः राजा धंग के काल में निर्मित हुआ था। इन मंदिरों के निर्माण शैली नागर शैली है। जैन मंदिरों में पार्श्वनाथ मंदिर प्रसिद्ध है। यहाँ के अन्य मंदिर कौन कौन से हैं? चौसठ योगिनी मंदिर, ब्रह्मा मंदिर, लालगुआ महादेव, <clears throat> लक्ष्मण, विश्वनाथ मंदिर इत्यादि। यूनेस्को की विश्व विरासत विश्व धरोहर स्थल सूची में शामिल मध्य प्रदेश के ऐतिहासिक स्थलों में खजुराहो का मंदिर, भीमबेटका गुफाएँ और सांची का स्तूप इसमें शामिल है। ये तीनों ही आपके एमपी में लोकेटेड है। दशावतार मंदिर देवगढ़ झांसी में स्थित है और ये गुप्तकालीन मंदिर है। प्राचीन भारत में गुप्त काल से संबंधित गुफा चित्रांकन के केवल दो उदाहरण उपलब्ध हैं। इनमें से एक है अजंता की गुफाएँ, दूसरा है बाघ गुफाएँ, जिसकी तिथि गुप्तकालीन निकलती है। इन गुफाओं के चित्र लोक जीवन से संबंधित है तथा अजंता गुफाओं के चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित है। महाराष्ट्र में मुंबई से लगभग 200 मील उत्तर में कन्हेरी नामक गुफाएँ हैं, जहाँ पर कई सारी गुफाओं का एक समूह मिलता है। अनेक वर्षों तक इन गुफाओं में बौद्ध भिक्षु निवास करते थे तो ये कह सकते हैं कि ये बौद्ध भिक्षुओं के लिए विहार था, जहाँ पे वो लोग रहते थे। और ये गुफाएँ आठवीं से नौवीं सदी में बनाई गई थी, उनको प्रयोग किया जाता था। माउंट आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर संगमरमर के बने हुए थे, बने हुए हैं, जिनका निर्माण गुजरात के चालुक्य यानी सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम के सामंत विमल शाह ने करवाया था। ये जैन मंदिर अपनी नक्काशी, सुंदर मीनाकारी के लिए प्रसिद्ध है। पालीताना का पवित्र जैन मंदिर गुजरात के भावनगर ज़िले की शत्रुंजय पहाड़ी पर स्थित है। नेक्स्ट है एलिफेंटा के बारे में। तो एलिफेंटा मुंबई से समुद्र में सात मील नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में अगर आप जाएँगे तो एक आइलैंड मिलेगा जिसका नाम है एलिफेंटा। यहाँ के प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण राष्ट्रकूट शासकों द्वारा कराया गया था। यहाँ से पाँच गुफा मंदिर प्राप्त हुए हैं, जिनमें हिंदू धर्म मुख्यतः शिव भगवान से संबंधित मूर्तियाँ यहाँ पर मिलती हैं और साथ ही यहाँ पर दो बौद्ध गुफाएँ भी हैं। इन गुफाओं का निर्माण काल पांचवी से आठवीं सदी के बीच में माना जाता है। यहाँ पर प्रसिद्ध त्रिमूर्ति शिव की प्रतिमा प्राप्त हुई है। एक शिव जी की प्रतिमा है जिसमें तीन मुख लगे हुए हैं।
एलोरा महाराष्ट्र के औरंगाबाद से लगभग 25 किलोमीटर नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में स्थित है। ये शैलकृत गुफा मंदिरों के लिए जानी जाती है। यहाँ पर टोटल चौंतीस शैलकृत गुफाएँ हैं। ये गुफाएँ विभिन्न कालों में बनी हैं। इनमें से जो गुफा संख्या एक से बारह तक है, वो बौद्धों के लिए से बौद्ध धर्म का उसमें अवलोकन किया गया है, उसका चित्रण किया गया है। तेरह से उनतीस तक की जो गुफाएँ हैं, वो हिंदू धर्म से संबंधित हैं और तीस से चौंतीस तक हैं, उसमें जैन धर्म से संबंधित आकृतियों का निर्माण किया गया है। द्रविड़ शैली के इस विश्व प्रसिद्ध जो एलोरा में एक और मंदिर है जिसका नाम है कैलाश मंदिर। तो कैलाश मंदिर ये द्रविड़ शैली में बना हुआ है। इस विश्व प्रसिद्ध मंदिर का निर्माण राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम ने करवाया था। पश्चिमी भारत में प्राचीनकृत शैलकृत प्राचीनतम शैलकृत गुफाएँ नासिक, एलोरा और अजंता में हैं। ये तीनों ही स्थल आपके महाराष्ट्र में स्थित हैं। और जो नासिक के बौद्ध गुफाएँ हैं, उन्हें पांडुलेन भी कहा जाता है। तो इस टर्म को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है राष्ट्रकूट शासकों के समय वैसे तो ब्राह्मण धर्म का महत्व था, लेकिन ब्राह्मण धर्म की तुलना में जैन धर्म का अधिक प्रचार प्रसार होता था, क्योंकि इसको राजकीय संरक्षण प्राप्त हो रखा था और इस वक्त बौद्ध धर्म को इतना ज़्यादा संरक्षण नहीं मिला हुआ था। राष्ट्रकूट शासक अमोघ वर्ष का गुरु जैनाचार्य जिनसेन थे, जिसने आदि पुराण की रचना की थी। उस समय शासकों और सामंतों के साथ साथ सेनापति पदों पर भी अनेक जैन धर्मानुयायी नियुक्त किए जाते थे। अजंता की गुफाएँ वाकाटकों के अधीन राजसीय संरक्षण और जागीरदारों के द्वारा निर्मित करवाई गई थी। अजंता की गुफा संख्या 16 की अगर हम बात करते हैं तो उसमें एक चित्र बनाया गया है जिस, जो कि मरणासन्न राजकुमारी का चित्र है। इस चित्र की प्रशंसा करते हुए ग्रिफिथ वर्गेस फर्गुसन ने कहा, इसमें करुणा, भाव और अपनी कथा को स्पष्ट ढंग से कहने की दृष्टि से ये चित्रकला के इतिहास में अनतिक्रमणीय है। अर्थात ये सर्वश्रेष्ठ है जिसमें करुणा भाव दर्शाया गया है और अपनी जो भी हाव भाव से वो कहना चाहती है वो राजकुमारी और उसके नज़दीक जो भी चीज़ें घटित हो रही हैं, उसको उस चित्र में परफेक्टली दर्शाया गया है। तो गुफा संख्या 16 को वाकाटक शासक हरिषेण के मंत्री वराहदेव ने बौद्ध संघ को दान में दिया था। अजंता के चित्र तकनीकी दृष्टि से विश्व में प्रथम स्थान रखते हैं। इन गुफाओं में अनेक प्रकार के फूल पत्ती, वृक्ष, पशु, आकृति की सजावट, बुद्ध एवं बोधिसत्व की प्रतिमाओं के चित्रण में जातक ग्रंथों से कई चीज़ों को उसमें उकेरा गया है, कई आकृतियों का निर्माण किया गया है और ये चित्र अधिकतर जातक कथाओं को दर्शाते हैं।
नेक्स्ट है पुरी स्थित कोणार्क का विशाल सूर्य देव का मंदिर नरसिंह देव वर्मन प्रथम चोडगंग ने बनवाया था। ये मंदिर तेरहवीं शताब्दी का है और यह अपनी विशिष्ट शैली के लिए प्रसिद्ध है। इस मंदिर का आधार एक विशाल चबूतरा है। इसके चारों ओर पत्थर के तरासे हुए बारह पहिए लगे हुए हैं और सूर्य के रथ का ये पूरा पूरा आभास देता है कि सूर्य अपने रथ पर सवार है और ये जो चबूतरा है वो एक तरीके से रथ के रूप में दिखाया गया है और इसके आगे सात अश्वों की एक स्वतंत्र मूर्तियाँ लगी हुई हैं। इससे ऐसा लगता है, ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे सूर्य देव अपने सात अश्वों को अपने रथ में बांधकर अपने पथ पर अग्रसरित है। तो कोणार्क के सूर्य मंदिर को ब्लैक पगोडा कहा जाता है, काला पैगोडा। लिंगराज मंदिर के बारे में बात की गई है, जो कि उड़ीसा के भुवनेश्वर में स्थित है और इस मंदिर की जो शैली है, वो है नागर शैली। ये आर्य नागर शैली का सर्वोत्तम मंदिर है। लिंगराज मंदिर का सबसे आकर्षक भाग है इसका शिखर, जिसकी ऊंचाई है 180 फीट। जगन्नाथ मंदिर में उड़ीसा राज्य के पुरी ज़िले में स्थित ये मंदिर नागर शैली में बना हुआ है। इसके अलावा मोढेरा का सूर्य मंदिर गुजरात में स्थित है। इसका, जिसका निर्माण सोलंकी वंश के राजा भीमदेव के द्वारा 1026 ईस्वी में करवाया गया था। इसके बाद अंकोर वाट मंदिर समूह का निर्माण कंपूचिया, जिसे वर्तमान में कंबोडिया देश के नाम से हम जानते हैं, वहाँ पर सूर्यवर्मन द्वितीय के द्वारा बारहवीं शताब्दी के आरंभ में अपनी राजधानी यशोधरपुर, जो कि वर्तमान अंगकोर है, वहाँ पर उसने अपना अंकोर वाट मंदिर का निर्माण करवाया था और ये मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। अगर इसकी शैली की बात की जाए तो किस शैली में इसका निर्माण किया गया है तो ये द्रविड़ शैली है। ये मंदिर विश्व का सबसे बड़ा हिंदू मंदिर समूह है। बोरोबुदूर का प्रख्यात स्तूप इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर स्थित है। यह एक यूनेस्को द्वारा मान्य वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। तो काफ़ी बार ये पूछ लिया गया है कि बताइए बोरोबुदूर क्या है या वो कहाँ पर स्थित है, या अंकोर वाट मंदिर किस देश में स्थित है तो वो कंबोडिया में स्थित है। किसने इसका निर्माण कराया था? ये मंदिर किस भगवान को समर्पित किया गया है? तो इस प्रकार से इस पॉइंट से क्वेश्चन उठते हैं, जो कि अब आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट है, पांडवों के राज्यकाल में द्रविड़ शैली में कई सारे मंदिरों का निर्माण हुआ। इस काल में मंदिर छोटे होते थे, लेकिन उनके प्रांगण के चारों ओर अनेक प्राचीर बनाए जाते थे। ये प्राचीर सामान्य होते थे, लेकिन इनके प्रवेश द्वार बहुत बड़े आकार का बनाया जाता था, जिसको गोपुरम कहा जाता था। भव्य एवं विशाल प्रचुर मात्रा में शिल्पकारिता से ये अलंकृत होते थे।
इसके बाद बात की गई है मामल्ल शैली के बारे में। तो मामल्ल शैली का विकास नरसिंह वर्मा प्रथम महामल्ल के काल में हुआ था, जो कि 640 से 674 ईस्वी का है। इसके अंतर्गत दो प्रकार के स्मारक बने, मंडप और एकाश्मक मंदिर, जिनको रथ कहा गया। पल्लव कला की राजसिंह शैली, जिसका प्रारंभ नरसिंह वर्मन द्वितीय अर्थात राजसिंह ने किया था, इसके तीन मंदिर महाबलीपुरम से प्राप्त होते हैं। एक है शोर मंदिर, तटीय शिव मंदिर, दूसरा ईश्वर मंदिर और तीसरा है मुकुंद मंदिर। शोर मंदिर जो भगवान शिव को समर्पित है, वो इस शैली का सबसे पहला उदाहरण है। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण पल्लव शासक के द्वारा करवाया गया था। ये मंदिर एकाश्म पत्थर से बना हुआ है। पल्लवकालीन मामल्ल शैली से बने रथों, एकाश्म मंदिरों में द्रौपदी रथ सबसे छोटा है। उसमें किसी प्रकार का अलंकरण देखने को नहीं मिलता है। यह सिंह और हाथी जैसे पशुओं के आधार पर टिका हुआ है। नेक्स्ट है श्रीनिवास, श्रीनिवासन नल्लूर का कोरंगनाथ मंदिर। इसे चोल शासक परांतक प्रथम के काल में निर्माण कराया गया था। तंजौर में राजराजेश्वर मंदिर, बृहदीश्वर मंदिर जिसे कहा जाता है, उसका निर्माण राजराज प्रथम के काल में कराया गया था। इसके निर्माण में ग्रेनाइटिक पत्थरों का उपयोग किया जाता है, किया गया था। राजराज प्रथम के पुत्र थे राजेंद्र चोल। इनके शासनकाल में गंगईकोंड चोलपुरम में मंदिर का निर्माण हुआ। राजराज द्वितीय द्वारा दारासुरम का ऐरावतेश्वर मंदिर, कुलोतुंग तृतीय तथा कुलोतुंग तृतीय द्वारा त्रिभुवनम का कंपहरेश्वर मंदिर बनवाया गया। जो कंपहरेश्वर मंदिर है उसको त्रिभुवनेश्वर भी कहा जाता है। इसकी योजना ऐरावतेश्वर मंदिर के ही समान है, उसी के समान उसका मैप बनाया गया है। इसमें मूर्तिकारी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में की गई है, इसीलिए नीलकंठ शास्त्री ने इसको मूर्ति दीर्घा भी कहा है। नेक्स्ट है तक्षशिला की स्थापना सातवीं और छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में की गई थी। जिस पहाड़ी पर तक्षशिला के सबसे पहले कस्बे की स्थापना की गई थी वो सिंधु नदी क्षेत्र में तामरा नाला के समीप स्थित है। ये वर्तमान इस्लामाबाद से 30 किलोमीटर नॉर्थ वेस्ट में स्थित है, जो सिंधु और झेलम नदियों के मध्य का क्षेत्र है। तक्षशिला हिंदू राज्य की राजधानी थी और प्रमुख सांस्कृतिक केंद्र के रूप में प्रसिद्ध थी। नेक्स्ट बात की गई है सोनगिरी दतिया, जो कि एमपी में है। दतिया से 15 किलोमीटर दूर अवस्थित है सोनगिरी। ये दिगंबर जैनियों का पवित्र स्थल है। सोनगिरी के चारों ओर सफ़ेद जैन मंदिर स्थापित किए गए हैं। वर्तमान में यहाँ पर सतहत्तर जैन मंदिर पहाड़ी पर और 26 गाँव में स्थित हैं। इस प्रकार टोटल जो संख्या बनती है वो है 103 मंदिर।
पहाड़ी पर स्थित सत्तावनवा मंदिर इसमें मुख्य मंदिर है, जो भगवान चंद्र प्रभु से संबंधित है। इसके बाद बात की गई है विरूपाक्ष मंदिर के बारे में, जो कि कर्नाटक राज्य के बेंगलुरु शहर से 350 किलोमीटर दूर हम्पी में स्थित है। यह मंदिर भगवान शिव के, शिव को समर्पित है, जो यहाँ विरूपाक्ष के नाम से जाने जाते हैं। नागर, द्रविड़ और बेसर, ये भारतीय मंदिर की तीन मुख्य शैलियाँ हैं। तो जो नागर शैली है, वो आपके नॉर्थ इंडिया में जो मंदिर बनाए जाते हैं, वो शैली नागर शैली कहलाती है। जो साउथ इंडिया की शैली है, उसे द्रविड़ शैली कहते हैं। और बेसर शैली नागर और द्रविड़ के जो मिक्सचर वाली फॉर्म है, आप कह सकते हैं कि नॉर्थ और जो आपका साउथ इंडिया है, उसके मध्य में आपको बेसर शैली देखने को मिलेगी। अर्थात ये दोनों शैलियाँ आपस में जब फ्यूज होती हैं तो जो नई शैली बनती है उसे कहते हैं बेसर शैली। नागर शैली समस्त उत्तरी भारत में प्रचलित है। उड़ीसा के मंदिर मुख्य रूप से, शुद्ध रूप से इसी शैली में निर्मित है। द्रविड़ शैली का प्रसार दक्षिण भारत, विशेषकर कृष्णा नदी एवं कुमारी अंतरीप के मध्य का स्थान अर्थात तमिलनाडु, वहाँ पर है। बेसर शैली का विकास नागर और द्रविड़ शैली के मिश्रण से हुआ है। तो इस प्रकार से जो मैंने आपको पहले डिफाइन किया वही है। कन्नड़ प्रदेश के अंतिम चालुक्य शासकों के द्वारा प्रयुक्त होने के कारण जो द्रविड़ शैली है उसको चालुक्य शैली भी कहा जाता है। इसके बाद पंचायतन शब्द मंदिर रचना शैली को, जो पंचायतन शब्द है बेसिकली वो मंदिर रचना शैली को दिखाता है, दर्शाता है। बद्रीनाथ कूपर के द्वारा रचित एक पुस्तक है जिसका नाम है वृहद प्रमाणिक हिंदी कोश। इनके अनुसार पंचायतन एक पुल्लिंग शब्द है, मेल शब्द है, जो किसी देवता और उसके साथ के चार देवताओं की मूर्ति के समूह के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे शिव पंचायतम, राम पंचायतन, जिसमें पाँच देवताओं को शामिल किया गया हो। नेक्स्ट है बद्रीनाथ मंदिर में भी पाँच मूर्तियाँ हैं जो बद्री पंचायतन के नाम से प्रसिद्ध हैं। राजस्थान के उदयपुर में स्थित जगदीश मंदिर शिल्पकला की दृष्टि से बहुत ही अनोखी है। ये मंदिर पंचायतन शैली का ही है। चार लघु मंदिरों से परिवृत होने के कारण इसको पंचायतन कहा गया है। प्रसिद्ध नैमिषारण्य तीर्थ जो कि यूपी के सीतापुर ज़िले में स्थित है, यहाँ पर महर्षि दधीच ने देवताओं को अपनी अस्थियाँ दान की थी, जिससे निर्मित वज्र के द्वारा देवराज इंद्र ने दैत्यों का वध किया था। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश में छतरपुर ज़िले में स्थित जो खजुराहो के मंदिर हैं, उसको चंदेल राजाओं के द्वारा निर्मित निर्माण कराया गया था, इसलिए इसे चंदेल स्थापत्य की उत्कृष्टता के रूप में भी जाना जाता है। खजुराहो में टोटल पचासी मंदिरों का निर्माण किया गया है। ये मंदिर चंदेल शासकों के द्वारा ही बनवाए गए थे। इनमें से टोटल तीस मंदिर शेष हैं। तो वैष्णव, शैव, शाक्त, जैन ये चारों ही धर्मों से संबंधित है। बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है, बस इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हम बात करते हैं दक्षिण भारत की, जिसमें आपके चोल, चालुक्य, पल्लव और संगम युग के बारे में हम जानेंगे। तो संगमकालीन साहित्य में कोन, को और मन्नन शब्द राजा के लिए प्रयुक्त किए जाते थे। संगम का तात्पर्य है कवियों की गोष्ठी। संगम का मतलब ही क्या होता है? कई सारी चीज़ें, जैसे नदियों का संगम है, वहाँ पे कई नदियाँ मिलती हैं आपस में। तो वैसे ही संगम का तात्पर्य कवियों की गोष्ठी से होता है। इन गोष्ठियों में कवियों के द्वारा रचा गया साहित्य संगम साहित्य कहलाता था। संगम युग में दक्षिण भारत में पांड्य राजाओं के संरक्षण में तीन संगम आयोजित किए गए। जो तीन संगम है, उसको नेक्स्ट टेबल में आपको दिखाया गया है। पहला मदुरई में किया गया, दूसरा कपाटपुरम अलवाई में किया गया, तीसरा मदुरई में ही किया गया। जो पहला और दूसरा संगम हुआ, उसकी अध्यक्षता अगस्त्य ऋषि के द्वारा की गई थी और तीसरे संगम की अध्यक्षता नक्कीरर के द्वारा की गई थी। दक्षिण भारत के आर्यकरण का श्रेय अगस्त्य ऋषि को जाता है। तो जब मैं एंशियंट इंडिया में जब वेद के बारे में हम जानकारी पढ़ रहे थे तो उसमें हमने ये जाना था अगस्त्य ऋषि सप्त ऋषियों में से एक ऋषि है और ये नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया गए थे और उन्होंने तमिल साहित्य को रचा था। कई साउथ इंडिया की जो महत्वपूर्ण भाषाएँ हैं, उनके जनक के रूप में अगस्त्य ऋषि को जाना जाता है। तो तमिल साहित्य के जनक के रूप में भी अगस्त्य ऋषि को मानते हैं। तोलक्कप्पियम द्वितीय संगम का एकमात्र अवशिष्ट ही नहीं, बल्कि तमिल साहित्य का एक सबसे प्राचीन ग्रंथ है। इसके प्रणयनकर्ता तोलक्कापियर ऋषि अगस्त्य के बारह योग्य शिक्षकों में से एक थे। यह एक व्याकरण ग्रंथ है। इसकी रचना सूत्र शैली में की गई है और व्याकरण के साथ साथ यह एक काव्य शास्त्र का भी उच्च कोटि का ग्रंथ है। नेक्स्ट है शिल्पाधिकारम। इसके लेखक इलंगो आडिगल थे। ये संगम साहित्य का महत्वपूर्ण काव्य है, जिसके लेखक चोल नरेश करिकाल का पौत्र था। इस ग्रंथ में पुहार या कावेरी पट्टनम के एक धनाट्य व्यापारी के पुत्र कोवलन और उसकी अति सुंदर लेकिन दुर्भाग्यशाली पत्नी कन्नगी से संबंधित दुखद और मार्मिक कथा का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है तिरुक्कुरल तमिल भाषा में रचित एक काव्य रचना है, जिसमें एथिक्स के बारे में बताया गया है, नीतिशास्त्र के बारे में लिखा गया है, जिसके रचयिता थे तिरुवल्लूर। ये काफ़ी फ़ेमस ऋषि हैं वहाँ के, जिन्होंने तमिल काव्य की रचना की है। तुलक्कप्पियम तमिल भाषा के व्याकरण की ही पुस्तक है। कुरल तमिल साहित्य का बाइबल कहा जाता है, इसे लघु वेद भी माना जाता है, इसे मुप्पाल भी कहा जाता है। इसकी रचना कवि तिरुवल्लूर ने की थी। अनुश्रुतियों के अनुसार तिरुवल्लूर ब्रह्मा के अवतार थे। भारत के सबसे दक्षिणतम अगर मुख्य भूमि पर आप जाते हैं तो आपको जगह मिलेगी कन्याकुमारी, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। तो कन्याकुमारी में ही एक वहाँ पे आइलैंड बना हुआ है जिसका विवेकानंद रॉक मेमोरियल के नाम से जिसे हम जानते हैं। काफ़ी अगर आप लोगों में से कोई वहाँ पर घूमने गया होगा तो आपने देखा होगा विवेकानंद रॉक मेमोरियल से ही पास में एक और आइलैंड है जिसपे छोटा सा टापू है जिसपे एक मूर्ति बनाई गई है। और उस पे जो जिन ऋषि की प्रतिमा बनाई गई है, उनका नाम तिरुवल्लवर है। तो तिरुवल्लवर वहाँ पे के काफ़ी फ़ेमस कवि हैं। उसके बाद हम बात करते हैं पल्लव शासक सिंह विष्णु, जिनका शासनकाल था 575 से 600 ईस्वी। इन्होंने अवनी सिंह की उपाधि धारण की थी। कशाकुड़ी दानपात्र से ज्ञात होता है कि सिंह विष्णु ने चोल, पांड्य, सिंघल, कलम्र के राजाओं को पराजित किया था। नरसिंह वर्मन प्रथम 630 से 638 ईस्वी में इनका शासनकाल था। इन्होंने महामल्ल की उपाधि धारण की थी। परमेश्वर वर्मन प्रथम, जिनका शासनकाल था 670 से 700 ईस्वी में, इन्होंने लोकादित्य, एकमल्ल, रणंजय, अत्यंत काम, उग्रदंड, गुणभाजन इत्यादि उपाधियाँ धारण की। महेंद्र वर्मन प्रथम की अगर हम बात करें तो इन्होंने मत्त विलास प्रहसन नामक हास्य ग्रंथ की रचना की थी। इसके बाद संगम साहित्य में केवल चोल, चेर, पांड्य राजाओं के उद्भव और विकास का विवरण प्राप्त होता है। चोल स्थापत्य के उत्कृष्ट नमूने तंजौर के शैव मंदिर, जो राजराजेश्वर या बृहदेश्वर नाम से प्रसिद्ध हैं, इनका निर्माण राजराज प्रथम के काल में हुआ था। भारत के मंदिरों में सबसे बड़ा और लंबा यह मंदिर द्रविड़ शैली का सर्वोत्कृष्ट नमूना माना जा सकता है। इस मंदिर के बाह्य भाग में एक नंदी की विशाल मूर्ति बनी हुई है, जिसे भारत में विशालतम नंदी नंदी की विशालतम मूर्ति मानी जाती है। कृष्णा और तुंगभद्र नदी से लेकर कुमारी अंतरीप तक का विस्तृत भूभाग प्राचीन काल में तमिल प्रदेश का निर्माण करता था। इसमें कोरोमंडल तट तथा दक्कन के कुछ भाग, जैसे उरैयूर, कावेरीपट्टनम, तंजावुर आदि चोलों के अधिकार में थे। नेक्स्ट है परांतक प्रथम। इसके अंतिम दिनों में राष्ट्रकूट शासक कृष्णा तृतीय ने पश्चिम गंगों, जिसमें के जो शासक था बुत्तुक द्वितीय, उसकी सहायता से इन्होंने तक्कोलम के युद्ध में चोलों को हरा दिया था और तंजौर पर अपना अधिकार कर लिया था। कृष्णा तृतीय ने इस उपलक्ष्य में तंजय कोंड की उपाधि धारण की थी। चोलों की जो राजधानी थी वो थी तंजौर। इसके अलावा गंगईकोंड चोलपुरम भी चोलों की राजधानी थी। संगम काल में चोलों की राजधानी उरैयूर थी। द्रविड़ देश में चोल आधिपत्य की स्थापना वस्तुतः परांतक प्रथम ने की थी। उसने मदुरा, मदुरई के पांड्य राजा को हराकर मदुरई कौंड उपाधि धारण की। राजराज प्रथम ने सर्वप्रथम चेरों की नौसेना को कंडलूर में परास्त किया था।
और राजराज प्रथम और उनके पुत्र राजेंद्र प्रथम ने दक्षिण पूर्वी एशिया के शैलेंद्र साम्राज्य के विरुद्ध सैन्य चढ़ाई भी की थी और उसके कुछ क्षेत्रों को भी जीता था। चोल शासक राजराज प्रथम ने सिंघल अर्थात श्रीलंका उस पर भी आक्रमण किया था और उत्तरी सिंघल को उन्होंने जीतकर अपने साम्राज्य में मिला लिया था। विजित क्षेत्र में राजराज ने अनुराधापुर को नष्ट करके पोलोन्नरुवा को इस क्षेत्र की राजधानी बनाया, जिसका नाम जननाथ मंगलम रखा। जब राजराज प्रथम की मृत्यु हो गई, उसके बाद जो उनका योग्यतम पुत्र था, उसका नाम था राजेंद्र प्रथम। वो सम्राट बनता है और उसने अपने पिता की साम्राज्यवादी नीति को और भी आगे बढ़ाया। राजेंद्र प्रथम का काल चोल शक्ति का चरमोत्कर्ष काल के रूप में जाना जाता है। इसने बंगाल की खाड़ी को चोल झील के रूप में परिवर्तित कर दिया। अर्थात इस काल में चोलों की जो नेवल फोर्स थी, जो उसकी नौसेना थी, वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो चुकी थी कि बंगाल की खाड़ी में उनका प्रभुत्व था, उनकी तूती बोलती थी। 1017 ईस्वी में उसने संपूर्ण सिंघल द्वीप अर्थात संपूर्ण श्रीलंका पर जीत हासिल की। वो सिंघल राजा महेंद्र पंचम को बंदी बनाकर चोल राज्य में ले आया। उसने पवित्र गंगा जल लाने के उद्देश्य से उत्तर पूर्वी भारत अर्थात गंगा घाटी पर भी आक्रमण किया और पाल शासक महिपाल को उसने पराजित किया था। इस विजय के उपलक्ष्य में उसने गंगाकोंड की उपाधि धारण की और गंगाकोंड चोलपुरम नामक नई राजधानी स्थापित की। नवीन राजधानी के निकट ही उसने सिंचाई के लिए चोल गंगम नामक विशाल तालाब का भी निर्माण करवाया। कुलोत्तुंग प्रथम के समय में श्रीलंका के राजा विजयबाहु ने अपनी स्वतंत्रता घोषित की, लेकिन कुलोत्तुंग प्रथम ने श्रीलंका में चोल प्रभाव की समाप्ति के प्रति किसी भी कटुता का प्रदर्शन नहीं किया था और उसने अपनी पुत्री का विवाह श्रीलंका के राजकुमार वीरप्पे रुमाल के साथ कर दिया था। इसके बाद चोल शासक कुलोत्तुंग प्रथम के शासनकाल में 1077 ईस्वी में बहत्तर सौदागरों का एक चोल दूत मंडल चीन भी भेजा गया। कुलोतुंग प्रथम को चोल लेख में सुंगम तविर्थ अर्थात करों को हटाने वाला कहा गया। तो इसने काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अपने जो टैक्स थे उनको हटा दिया, जिससे जनता को राहत मिली थी। अगर इनके शासनकाल में व्यापार की बात करते हैं तो दक्षिण भारत में नगरों, जो दक्षिण भारत के नगर थे, उसमें व्यापारियों के कई संगठन थे, जैसे मणिग्रामम, वलंजियर इत्यादि। इनका कार्य व्यापार व्यवसाय को प्रोत्साहन देना था। तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली में कावेरी नदी के तट पर एक जगह है उरैयूर और संगमकालीन महत्वपूर्ण नगर था। यह कारी और वाराणम नाम के से भी काफ़ी फ़ेमस थी। संगम युग में उरैयूर सूती वस्त्रों का बहुत बड़ा केंद्र हुआ करता था। इसका विवरण Periplus of the Erythraean Sea इसमें भी मिलता है। पांड्य राजा की जो जीवन रेखा थी, वो क्या थी? वेंगी नदी। ये नदी कंडन यानी मणिकन्यूर अर्थात पश्चिमी घाट में मदुरई के समीप तमिलनाडु से निकलती है और पांड्य राज्य कावेरी के दक्षिण में स्थित था।
इसमें आधुनिक मदुरई तथा त्रिनेवल्लई का जिला और त्रावणकोर का कुछ भाग इसमें शामिल था। इसकी राजधानी मदुरई थी। वेंगई नदी वाला प्रदेश अपनी उर्वरता के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस था। चेर राज्य पर विजय के उपलक्ष्य में पांड्य शासक जयंत वर्मन ने वानबन की उपाधि धारण की थी। पल्लवों के विरुद्ध सफलता के उपलक्ष्य में पांड्य शासक मारवर्मन राजसिंह प्रथम ने पल्लव भंजन की उपाधि धारण की थी। तो कई बार ये पूछ लिया जाता है कि बताइए कि पर्टिकुलर उपाधि किसी राजा ने किस ओकेजन पर धारण करी। नेक्स्ट है, दक्षिण भारत के पांड्य वंश के राजा ने रोम राज्य में भी अपने दूत भेजा था छब्बीस ईसा पूर्व में। और मीनाक्षी मंदिर का निर्माण पांडवों ने, जो पांड्य यहाँ के राजा थे, उन्होंने अपनी राजधानी मदुरई में करवाया था। यहाँ पांडव लिखा हुआ है तो ये पांडव वो, वो नहीं है जो कि हस्तिनापुर से जुड़े हुए थे या महाभारत से जुड़े हुए थे, ये पांड्य राजा है तो यह की जगह यहाँ वह बन गया है। नेक्स्ट है, अज्ञात एक ग्रीक नाविक था जिसने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम है Periplus of the Erythraean Sea. इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इसमें प्राचीन काल में जो भारत के साथ जो व्यापार होता था उसके बारे में बताया गया है। तो प्राचीन काल के विभिन्न बंदरगाहों की सूची मिलती है। इसमें आपको नौरा, तोंडी, मुशरी, नेलीसंडा, ये कुछ हमारे भारत के जो पश्चिमी तट है उसके प्रमुख बंदरगाहों के नाम है। कदम्ब राजाओं की राजधानी बनवासी थी। इस राजवंश की स्थापना मयूर शर्मन ने की थी। कदम राज्य को पुलकेशन द्वितीय ने अपने राज्य में मिला लिया था। चोल साम्राज्य की स्थापना विजयालय ने की थी, जो आरंभ में पल्लवों का एक सामंती सरदार हुआ करता था। उसने 850 ईस्वी में तंजौर को अपने अधिकार में ले लिया और इस समय पल्लवों और पांड्यों में संघर्ष बढ़ता जा रहा था। पांड्यों की निर्बल स्थिति का लाभ उठाकर विजयालय ने तंजौर पर अधिकार किया और वहाँ उसने दुर्गा देवी का मंदिर बनवाया। विजयालय ने लगभग 871 ईस्वी तक इस पर राज किया। नेक्स्ट पॉइंट है जिसमें बताया गया है कि चोल स्थापत्य के उत्कृष्ट नमूने तंजौर के शैव मंदिर, जो राजा राजेश्वर या बृहदीश्वर के नाम से प्रसिद्ध है, उसका निर्माण जो चोल शासक था राजराज प्रथम, उसके काल में हुआ था। भारत के मंदिरों में सबसे बड़ा और लंबा यह मंदिर द्रविड़ शैली का सर्वोत्तम नमूना माना जा सकता है। इसका विशाल प्रांगण 500 बाई 250 मीटर स्क्वायर के आकार का है। मंदिर के प्रवेश पर दोनों ओर दो द्वारपालों की मूर्तियाँ बनी हुई हैं। इस मंदिर के बहिर्भाग में नंदी की एक एकाश में विशाल मूर्ति है, जिसे भारत की विशालतम नंदी की विशालतम मूर्ति माना जाता है।
इसके बाद कृष्णा और तुंगभद्रा नदियों से लेकर कुमारी अंतरीप अर्थात कन्याकुमारी तक का जो विस्तृत भूभाग था, उसे प्राचीन काल में तमिल प्रदेश के नाम से जाना जाता था। यह भाग तमिल प्रदेश था। इसमें कोरोमंडल तट और दक्कन के कुछ भाग तथा जैसे उरैयूर, कावेरी पट्टनम, तंजावुर, ये सभी इसमें शामिल थे। चोल शासन की सबसे उल्लेखनीय विशेषता ये थी कि वह असाधारण शक्ति और क्षमता रखती थी, जो स्वायत्त शासी ग्रामीण संस्थाओं के संचालन में परिलक्षित होती थी। वस्तुतः इस काल में स्वायत्त शासन पूर्णतः ग्रामों में ही क्रियान्वित किया गया था। चोलों के अधीन ग्राम प्रशासन में ग्राम सभा की कार्यकारिणी समितियों की कार्यप्रणाली का विस्तृत विवरण हम उत्तर मेरूर के प्राप्त लेखों से प्राप्त कर सकते हैं। प्रत्येक ग्राम में अपनी एक सभा होती थी, जो प्रायः केंद्रीय नियंत्रण से मुक्त होकर स्वतंत्र रूप से अपने गाँवों के शासन प्रशासन का कार्य करती थी। चोल साम्राज्य की महत्ता का वास्तविक संस्थापक परांतक द्वितीय अर्थात सुंदर चोल का पुत्र अरिमोल बर्मन था, जो कि नौ ईस्वी में राजराज के नाम से गद्दी पर बैठा था और यह विजेता के साथ साथ कुशल प्रशासक भी था और महान निर्माता भी था। राजराज ने प्रथम एक स्थायी सेना का निर्माण किया और एक नौसेना का भी निर्माण किया। उसने समस्त भूमि की नाप करवाई, सोने, चांदी और तांबे के सिक्कों का प्रचलन करवाया। नेक्स्ट है एरीपत्ति। ये टर्म क्या है? एरीपत्ति। चोल प्रशासन के अंतर्गत यह वह भूमि थी जिससे मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशय के रख रखाव के लिए निर्धारित किया जाता था। सातवीं से आठवीं सदी में दक्षिण भारत में घटिका प्राय मंदिरों के साथ संबद्ध विद्यालय होते थे। चोलकालीन स्थानीय प्रशासन में बड़े नगरों में अलग कुर्रम कुर्रम अर्थात ग्राम संघ गठित किए गए थे, जिनको तनियूर या तुकर्रम, तकुर्रम कहा जाता था। तो ये पर्टिकुलर टर्म्स आप एक बार देखते चलिए कि किस चीज़ को इंडिकेट करता है। तगर प्राचीन भारत का एक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र था। ये कल्याण और वेंगई के बीच में स्थित था। चालुक्यों के शासनकाल में महिलाओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाता था। विजयादित्य प्रथम के भाई चंद्रादित्य की रानी विजय भट्टारिका ने अपने नाम से दो ताम्रपत्र लिखवाए थे। वो एक अच्छी कवित्री भी थी। विजय विजयादित्य ने अपनी छोटी बहन कुमकुम देवी के कहने पर एक विद्वान ब्राह्मण को एक गाँव दान में दे दिया था। कीर्तिवर्मन द्वितीय की महारानी महादेवी के उसके साथ रक्तपुर के स्कंधावार में उपस्थित रहने का उल्लेख भी मिलता है। इस वंश की विजय भट्टारिका ने कुशलतापूर्वक शासन संचालित करने के कारण इस वंश की काफ़ी विजय हुई। तो अगर शासन प्रशासन की व्यवस्था कुशल पूर्वक चलाई जाए तो किसी शासक को शासन करना बहुत ही इजी रहता है। इसीलिए इसमें बताया गया है कि जो ये रानी थी विजय भट्टारिका, इन्होंने अपना शासन को शासन शासन, प्रशासन का जो कार्य था, वो काफ़ी कुशलता पूर्वक किया था, जिसके कारण चालुक्य वंश में इनकी एक अलग पहचान है। नेक्स्ट है ऐहोल प्रशस्ति बादामी के शासक पुलकेशन द्वितीय के इतिहास को जानने का एक सशक्त माध्यम है। इस लेख की भाषा संस्कृत तथा लिपि दक्षिण ब्राह्मी है। इस लेख की रचना रविकीर्ति ने की थी। इस प्रशस्ति के अंत में लेखक ने यह दावा किया है कि उसने ये लिखकर कालिदास और भारवी के समान यश प्राप्त किया है। इसलिए इस अभिलेख में कालिदास के नाम का भी उल्लेख मिलता है। इसके बाद बात की गई है तोलक्की तोलक्का पीएम के बारे में। तो इसके प्रणयनकर्ता तोलक्का पियर ऋषि अगस्त्य के बारह योग्य शिष्यों में से एक थे। यह एक व्याकरण ग्रंथ है जिसकी रचना सूत्र शैली में की गई है। नेक्स्ट है एम्फोरा जार। ये एक लंबी और संकीर्ण गर्दन वाला तथा दोनों तरफ़ हत्थेदार जार हुआ करता था। प्राचीन काल में इसका प्रयोग तेल या शराब को रखने के लिए किया जाता था। अरिकामेडु के उत्खनन से रोम आयातित इस जार के अवशेष मिलते हैं। तो ये एम्फोरा जार कहाँ बनता था? आपके रोम से मिलता था। रोम में रोम से इसका आयात किया जाता था और इसका प्रयोग किया जाता था to store wine and oil. Next है तमिल क्षेत्र के सिद्ध या सित्तर एकेश्वरवादी हुआ करते थे। ये मूर्ति पूजा के निंदक थे। लिंगायतों ने जाति की अवधारणा और कुछ समुदायों के दूषित होने की ब्राह्मणीय अवधारणा का विरोध किया था। इनका विश्वास था कि मृत्युपरांत भक्त और भगवान शिव दोनों ही एक हो जाते हैं। तो जो आपका लिंगायत धर्म है, ये शैव धर्म का ही एक सेक्ट है। तो इनके जो ईश्वर हैं, भगवान शिव हैं तो ये मानते हैं कि मृत्यु के बाद जो जीव की आत्मा है, वो भगवान शिव में लीन हो जाती है और पुनः संसार में नहीं लौटते। तो इसीलिए इन्होंने पुनर्जन्म के सिद्धांत को नकार दिया। दक्षिण भारत में नगरों जो दक्षिण भारत के नगर थे, उसमें व्यापारियों के अलग अलग संगठन थे। मणिग्रामम, वलंजियर, ये सभी अपना व्यापार और व्यवसाय को जो प्रोत्साहन करते थे। इसके बाद मीनाक्षी मंदिर का निर्माण पांड्य राजाओं ने अपनी राजधानी मदुरई में करवाया था। महाकाल मंदिर उज्जैन में बना हुआ है और वेंकटेश्वर मंदिर तिरुमाल आंध्र प्रदेश में स्थित है। बेलूर मठ में रामकृष्ण मिशन की स्थापना अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में कोलकाता, वेस्ट बंगाल में स्वामी विवेकानंद के द्वारा की गई थी। तो बेसिकली इसमें अगर आप ये भी सोचेंगे ज़रूर, ये भी चीज़ इसमें दिख रही है कि जो पीडीएफ या जो नोट्स बनाए गए हैं, ये एक सिमेट्री में नहीं है।
इसमें जो भी एक अलग अलग पॉइंट है, वो कभी ना कभी किसी ना किसी स्टेट में पूछे हुए क्वेश्चंस हैं जिसको डिस्क्राइब किया गया है। तो कुल मिलाकर उन सभी सामग्री को अलग अलग जगह से एक जगह समेकित किया गया है। तो अगर आप इस चीज को पढ़ लेते हैं, सुन लेते हैं, इस वीडियो को देख लेते हैं, तो जितने भी आपके क्वेश्चन बैंक है वो आपकी पूरी कवर हो जाएगी।